और याग नजारा अगर थोड़ी सी ओवर बारिश हो जाती है तो जैसे आबू आ गए हेलो दोस्तों कैसे आप सब लोग मैं विजय सोलंकी आप सब का हादिक स्वागत करता हूँ और दोस्तों आज हम जाने वाले त्रिसुलिया गार जो की अमबा जी जाते समय बीच में आता है और वहाँ पे जगा बहुत ही मस्त है बाहर बाहर से लोग आते वहाँ पे वह नजारा देखने के लिए तो वह नजारा में आपको आज दिखाने वाला हो तो वीडियो में लास से पहले जाएंगे पहले मेरी मस्तानी को पहले तो खाना खिलाएंगे उसके बाद साजेंट भाई को ड्रॉप करेंगे साजेंट भाई को लेकर फिर हम आगे निकलेंगे तो चलिए पहले चलते हैं हमारी मस्तानी को कुछ खाना खिला दे क्यूंकि उसे भी भूख लगी य झाल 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 और तेख में तेख रहा है वह आपके मंदिर है अमबे माता जी का और यह देखिए आप देख सकते हैं यहां पर कितनी सारी पॉब्लिक है हम लोग साजन बाई को पुछते हैं कि यह कितने खर्चे में हुआ था शाजन बाई बताएंगे आप कि यहां का बाज़ा बहुत अच्छा है कुद्रती स्वंध्य नज़ा रहा है और यहां से आप लेखेंगे तो कुद्रत सोड़े कलाए खिली उटी हुआ है देखाई रहा है जे यहां के सब गुजरात के परे आप देख सकते हैं यहां पर बहुत सारी हर्याली है और पब्लिक भी बहुत ज़्यादा है इसको कहता है और आगे का भी नजारा आपको दिखाएंगे देखें बहुत सारे पब्लिक देखिए यहां पर सब सेल्फी ले रहे दोस्तों यह देखें बहुत अमेजिंग नजार आए दूर दूर तक पहाड़ी दिख रहा है और कुछ नहीं दिख रहा है पर घ्रनी जाड़िया देख रहे हम लोगों को अगर यह हमारे साजन भाई भी सेल्फी ले रहे आज आज दूर ऊजया दोस्तों अबशी बहुत पहाँ आज नहाँ अजै ात च्रlay नहाँ उल्जाए आपको आपको आपके कैसा लगा और कैसा नजारा कैसा लग रहा है और आपको आपके का अच्छा लगा यह बताई है है आपको आपके क्या अच्छा लगा ओ बताई है कि यह तो आपके अंधास से लग रहा है कि आप जाने की को जोरी नहीं यहां आगे सब कुछ बिल गया है आभू का नजारा ले सब्सक्राइब पब्लिक रिखो बहुत कुप चीरक भाई थांक्यू रहे साजन भाई कुछ कहना चाहते हैं बोलिए साजन भाई सब्सक्राइब देवी मां अम्बा जग्दम्बा अधाम अंदर जता तिर्शुले गाटने इंदर विव पॉइंट उपाम आया चे बंदे विव पॉइंट ने अंदर अम्बा जत्ति विव ते प्रब्लिक रहे हैं वोतानों थात महसूस करे शे अहीं बहस करे अने शेल्फी पॉइंट ने शेल्फी पॉइंट ने चे विडियो बनावा है और खोड़े आके जाए कि आप तो वहां पर आपको मिलेगा तुर्शुले देवी मां अम्बा जी ना मंदिर से स्थान से देवी नुँँ एक मिने अर्वीन सी राजपूज अपने साथ है सर्ब बताई आप को यहां पर कैसा लगा है किसा मैसूस हो रहा है एक तम हलकाल का फिल हो रहा है अहां यहां लग रहा है माउंट आगू में आगे है अहां और थैक्यू अ कर दो आप नमले आपके में आपके में गूत खरापके में सतुल्स यहां जाया है विल कैस्ट नयुँ घरी कि आपके नहींुँआ है अचलू यहां विल करताए से ने जाए तो इसाना आपके पिसे घ्राऊ एंटो आपके प्राताः ने दोस्तों यहाँ पर सबसे अच्छी बात ही हमको यह अच्छी लगी कि यहाँ परकिंग की बहुत ही मस जगा दी। यहां पर गाड़ी देखो आप कहीभी पार्क कर सकते हैं यह देखे बहुत ही मस्जगा है और यहां पर पार्किंग एकदम फ्री है आप कहीभी पार्क कर सकते हैं अपने गाड़ी झाल पहल झाल पे सब घर भी नज़ी की है दिख रहे है छोटे-छोटे हमारे क्रमक नज़ोत था आए हमारे साजन बाइस यूपोइंट्ट के बाड़े में कुछ कहना चाहेंगे सुनते हैं उनके साथ कि यह यूपोइंट two one है यहाँ पर ज्यादा सर्य यहाँ मेरा कासमां था तृया और और कहीं भी एद कासमा अपले अंब इसने सुधा होगा एक लग्जेरी पल्टिक हाई थी उसमें 49 लोकों की मुथ हुई थी गटना स्थड़ पर बहुत सोक्का महोल था उसलिए सरकार ने तुरंत ही निने लिया और चार मारगी रस्ता बनाने का एलान किया और यहां पर पहले भी बहुत सारे गाडिया एक्सिड पर उनका मंदिर बनाने के बाद फिर कम हो गए हां वही सुना है वह सकति साड़ी अनमान जी दादा है और यहां का बहुत प्रभाव है और बहुत स्रद्दा है अनमान जी की वह प्रभाव है कोई भी यहां पर यहां पर फोड़ी दिर के रुकता है और दचन करते हैं और बहुत स्रद्द्दा थैस मान मान जी दादा की घू काम फूर्ण ही और मननत रहते हैं तो और आप अच्छे होते हैं सभी काम भो जाते हैं थांक यू साजन भाई हेलो दोस्तो दोस्तो आई होप कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो और हमारे साजन भाई भी हमारे साथ थे जो कि उन्हों बहुत ही अच्छा सागाइड लाइन जिया और बता है कि यूप यहां पर यहां पे एसा शाय है ऐसी जगह है यहां पर लोग क्यों आते हैं और सब इन्जों ने बता हमोर्ट वाह ने हमें बहुत सपोर्ट किया है तो मैं सद्वर का दिल से आबारियों सदिन वाई हैंक्यू अगली बार जो आप वीडियो बनाओ तो मेरे मेरो को भी साथ में लेकर जाओ और मेभी आपके फुआ सपोट करूँ तो मित्रो आपको वीडियो अच्छा लगा हूँ तो वीजे को फुल सपोट करो लाइक करो सब्सक्राइब करो जैम पन वदू पन वदू तमे एनने सेर कर झ detector करो नघ जाओ सब को दो अभरा जने सब्सक्राइब